Hello guys, welcome all. Guys आज की जो वीडियो है ये है AK47 Rifle के बारे में। तो आज हम इसमें इसकी AK47 Rifle की डिटेल्स के बारे में देखेंगे, इसकी क्या डिटेल्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें वीडियो आगे शुरू करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि AK47 Rifle को AK47 Rifle क्यों बोलते हैं, ठीक है। तो इसका देखिए कारण क्या है कि जो AK47 Rifle है, इसका जो डिज़ाइनर था, उनके जो डिज़ाइनर थे उनका नाम था मिकहेल, मिकहेल क्लाशनिकोव। मिकहेल क्लाशनिकोव उनका नाम था, ठीक है। और 47 इसलिए है क्योंकि इसकी जो मैन्युफैक्चर थी वो 1945 में शुरू हो गई थी डिज़ाइन होना, लेकिन जो ये मिलिट्री ट्रायल्स के लिए इस्तेमाल इसको 1947 में किया गया था, तो इसलिए इसको AK47 Rifle बोलते हैं, ठीक है। और इसको जो रशियन में है वो बोलते हैं इसको एप्टोमेट क्लाशनिकोवा 1947, ठीक है। और जो हमारा यहाँ पे जो इंडियन नेम है इसका वो है automatic Kalashnikov modified assault rifle, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसमें हमने क्या पढ़ना है AK47 Rifle के बारे में। इसमें हम इसकी लेंथ देखेंगे, वेट देखेंगे, रेंज किस टाइप का ये फायर करती है, प्रिंसिपल क्या है इसका और ये कैसे वर्क करती है। सबसे पहले अगर लेंथ की बात करें तो जो AK47 length की लेंथ है इसकी वो फिक्स बट के साथ आठ सौ छिहत्तर मिलीमीटर है, eight seventy six M M, open butt के साथ आठ सौ उनहत्तर और फोल्ड बट के साथ six ninety nine M M. तो इसमें जो फिक्स बट है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जो इसका फिक्स बट है ये देखिए, जो ये रेफ, ये वेपन आप देख रहे हो, जो ये वेपन है ये फिक्स बट के साथ है और ये जो वेपन है ये है ओपन बट के साथ, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट देखेंगे इसकी मैगज़ीन के बारे में। तो जो इसकी मैगज़ीन है वो खाली मैगज़ीन का वजन है इसका 322 ग्राम, फुल मैगज़ीन का वजन है 822 ग्राम और जो मैगज़ीन की कैपेसिटी है वो है 30 राउंड और इसमें 30 राउंड ही भरे जाते हैं। इसकी जो मैगज़ीन है उसमें 30 राउंड कैपेसिटी है और 30 राउंड ही इसमें भरे जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा बेनट, बेनट के बारे में आपको पता होगा, जो राइफल के आगे लगा होता है इस टाइप का एक शुरू की छुरी की टाइप में आगे लगा होता है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं बेनट। इसकी जो लेंथ है वो है 10 इंच और इसका जो वेट है वो है 283 ग्राम, ठीक है। इसके बाद इसका वेट देखेंगे राइफल का। तो सबसे पहले जो राइफल का वेट है बिना मैगज़ीन के, जब उसको मैगज़ीन नहीं लगी हुई है तो वो है तीन किलो एक सौ पचास ग्राम। जब राइफल का वेट, राइफल का वेट जब उसके साथ जो है खाली मैगज़ीन लगी हुई है, इसमें जो है वेट जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसका है, राइफल का है। इसमें जब राइफल का वेट भी होगा और उसके साथ जो है मैगज़ीन का, खाली मैगज़ीन का वज़न होगा, वो है तीन किलो चार सौ बहत्तर ग्राम। इसके बाद हम देखेंगे राइफल का भरी हुई मैगज़ीन के साथ, हमारे पास एक राइफल भी होगी और उसमें जो मैगज़ीन है वो क्या है, इस वक्त भरी हुई है, उसका वेट है तीन किलो नौ सौ सतहत्तर ग्राम।
जब वेट है राइफल का विद बेनट, जब हमारे पास राइफल है उसमें मैगज़ीन भी भरी हुई है, ठीक है, उसमें मैगज़ीन भी भरी हुई है और इसमें बेनट भी लगा हुआ है, वो जो खुखरी टाइप की होती है वो भी इसमें लगी हुई है, तो इसका जो वेट हो जाता है तब हो जाता है चार किलो दो सौ साठ ग्राम। नेक्स्ट देखेंगे बाकी जो डिटेल्स हैं इसकी। बैरल की लेंथ जो है AK-47 Rifle की वो है चार सौ चौदह एम एम, इसकी साइटिंग रेडियस है तीन सौ छिहत्तर एम एम, मैक्सिमम रेंज है इसका आठ सौ मीटर। जो अभी नए वेपन्स आ रहे हैं उनमें किसी किसी में जो वेपन है उसमें थाउजेंड मीटर तक भी है इसकी मैक्सिमम रेंज। इसकी इफेक्टिव रेंज है तीन सौ मीटर। और मज़ल वेलोसिटी, मज़ल वेलोसिटी मतलब कि जो गोली की रफ्तार है वो कितनी है, तो वो है सात सौ पंद्रह मीटर पर सेकेंड। और ग्रूव्स, ग्रूव्स मैंने आपको बताया है पिछली वीडियो में, जो मैंने एस एल आर की वीडियो बताई थी उसमें बताया मैंने ग्रूव्स क्या होता है। ग्रूव्स घुमाव होते हैं जो बैरल के अंदर होते हैं, तो इसमें कितने ग्रूव्स हैं, चार ग्रूव्स हैं और उनका जो घुमाव है वो कहाँ है, राइट साइड को है। नेक्स्ट देखेंगे इसमें एमनीशन कितना पड़ता है। एमनीशन जो है इसमें जो एमनीशन का साइज़ है वो है seven point six two into thirty nine M M का इसमें एमनीशन पड़ता है। और जो ये रेट ऑफ फायर है, सबसे पहले देखिए सिंगल शॉट अगर इसके जो अगर हमने सिंगल शॉट पे किया हुआ है तो ये एक मैगजीन एक मिनट में फायर कर सकती है। रैपिड या कंट्रोल में तीन से चार मैगजीन पर मिनट। और अगर साइक्लिक राउंड, साइक्लिक का मैंने आपको बताया कि अगर जो वेपन को लगातार मैगजीन मिलती रहे तो वो कितने फायर कर सकती है, तो इस, इसका क्या है, ये 600 राउंड एक मिनट में फायर कर सकती है। नेक्स्ट देखेंगे जो इसका प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल जो है इसका वो है long stroke piston operated and gas operation system. इसका भी जो प्रिंसिपल है वो गैस ऑपरेशन पे ही काम करता है, ठीक है, गैस ऑपरेशन पे ही काम करता है इसका भी प्रिंसिपल। और ये वेपन जो है बहुत ही कारगर वेपन है, खास करके मिलिट्री फोर्सेस में ये यूज़ होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें इसलिए इसको ज़्यादा कारगर है क्योंकि इसको यूज़ करना काफ़ी आसान है और ये जो फायर टाइप करता है वो भी काफ़ी अच्छा फायर करता है। इसके अलावा गाइस अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर आपको इसमें कुछ नॉलेजेबल चीज़ मिली होगी तो इसको शेयर करना, लाइक करना और कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। इसके बाद मेरी जो वीडियो है वो कार्बाइन मशीन गन और एक five point five six M M INSAS पर भी आएगी। तो thank you guys, have a nice day.